जो दुर्गवान, पुन और हम सब के लिए चिंता जनक घटना घटी है, निश्चित रूप से पूरे सदन में इस पर गहरी चिंता व्यक्ट की थी। और इस घटना को सामविक रूप से भी हमने चिंता व्यक्ट भी की थी और भईश में घटना न घटे इसके लिए भी कारे योजना बनाने की योजना बनाए थी। उसी दिन मैंने इस विशे पर सभी नेताओं के साथ विचार विमश्च किया था और कैसे हम संसत की सुरक्षा वैस्ता को मजबूत कर सकते हैं, उसके लिए हमारे सभी दलों के नेताओं ने बहुत ही महत्मून सुजाओ दिये थे और मेरी कोशिश है कि उनकुछ सुजाओं मैंसे कुछ में अमल हुआ है, कुछ में आप के साथ बेढ़ कर और हम अमल करेंगे, और इस घटना की एक उच्चिस्तरी जाच हो, इसकी भी हमने योजना बनाई और इसकी जाच कमिटी बनाई और इसकी जाच शुरू हो गई है, परल्लेमेंट इस तर पर भी इसकी लिए हाई पाउर कमिटी बनाई है, जो संसत परिश्मे में सुरुक्षा के विहिन पहलों की समिक्षा करेगी, और किस तरीके से हम संसत की सुरुक्षा को बेतर कर सकते हैं, इसके लिए आप सब के सुझाओं पर एक टोस्ट कारियोजना भी बनाएंगे, ताकि हम भीश में किसी भी घटना का कोई घटना न गठे, उसके लिए हमारी सुरुक्षा वैस्ता व्यापक हो और सब के सयोग से हो, आप सभी भलिवाती अवगत है कि हमारे सदन में पूर में भी ऐसी घटना कई बार हो चुकी है, सदन के अंदर आगंतुक और किस्तल लाने वाली, नारे बाजे वाली और दर्शक में पूरने वाली परचे फेजने वाली घटना पूर में भी हुई थी, लेकिन उन सब घटनाओं पर भी माननी सदश्षों ने विशेषी रूप से सामित्ता से काम किया था, इस सदन में इस्प्रे फेटने जैसी घटना भी हुई, लेकिन हम सब ने ऐसी गटनाओं की रोज में एक स्वर में एक साथ मिलकर धड़ संकफ दिया था आप सभी भली बाती पच्चते हैं कि संसत की सुरक्षा का सेतुदिकार संसत सचिवाले के अंतरगत आता है इसलिए सुरक्षा के विशे में जो भी कार्योजना बनाएगी वो संसत बनाएगी आप से रुचार इमश्च करके बनाएगे और टोस कार्योजना बनाएगे पुर में भी ऐसी जब घटना घटी थी जब ततकालिन अद्यक्षों नहीं उस पर संध्यान लिया था और उस घटना पर कारवाई की थी ये दुरभागयपुन है कि हम इस घटनाओं को लेकर कुछ राज निती करने वाली घटना नहीं है और इस घटना से कभी भी निलंबन जो मानिय सद्श्वा उस घटना से समझ भी नहीं है ये घटना अलग है और निलंबन का समझ केवल संसत की गरिमा बनी रहे उसकी प्रतिस्टा बनी रहे ये सब के मारी जिम्यदारी है मुझे दुख है म मैं कभी किसी मानिस सदश्य का निलंबन नी करना चाहता मुझे बहुत व्यक्तिकत प्रिड़ा भी होती है कि जो मेरे मानिस सदश्य है उनका निलंबन करूँ लेकिन संसत की मर्यादा बनाए रखना संसत की गरिमा बनाए रखना हम सब की जिम्मेदरी विशेष रूप से आप कि हम तख्थी लेकर नहीं आएंगे सदन की उच्छ पटी की गरिमा मर्यादा को बनाएक रखेंगे और किसी तरीके से हंगा मानी करेंगे देश की जनता भी ऐसे आच्छन को कत्त ही पसंद नहीं करती है इसलिए मेरा आप से आग रहा है कि हम सब इस अपेट्षा के साथ कि ऐ कि एसी गटना नगठे और सदन के अंदर भी गरिमा बनी रहे मर्यादा बनी रहे यह हम सब की जिम्मेदारी है और इसलिए भईष में सदन की गरिमा सवर्पर एड़ी है लोग सबांद्यश के रूप में मेरा सदे यह प्रियासता है कि सदन में सारत चर्चाओ । शकारत् असमति हमारी लोगतंत की विशेषता है लेकिन असमति सकारत मगो और विरोध भी हो तो हम अपने इस शब्दों के अंदर विचारधारा के आधा विरोध करें तक्तियान नारे बाजी करना बेल में आकर आसन के नजदीक आना ये सदन की गरिमा के अनकुर नहीं है और देश की जनता भी इसको पसंद नहीं करती इसलिए हम सब देश की प्रतिष्टा को बढ़ाने के लिए ल निवर्तन दा सकें इसके लिए मैं आपका सयोग चाहता हूं मैं चाहता हूं इस सदन में जो इसकी गरिमा रही है बड़ी बड़ी घट्नाओं पर साथ चर्चा हुई सभाद हुआ है मैं आप से निवेदन करना चाहता हूं राष्ट के इत में अपने कर्टे और निभाने क करें लिए मिश्टा रूसे मुझे सयोग करेंगे फूर में भी आपका सयोग मिला आप सयोग करें सकारत में चर्चा करें सदन आपका है सदन में सब को भोलने का अधिकार है लेकिन यह तक्तिया लेकर आना यह उचित नहीं है और देश की जनता भी स्कों पसंद्री करती मैं आप से पेशा करता हूं कि आप सब सदन का सयोग करेंगे प्रश्ट निकाल को चलने देंगे प्रश्ट निकाल के बाद आप कोई विश्य हो तो मुझसे चर्चा करें मैं आपकी हर समस्याओं का समाधान का रस्ता निकाल हूँ है मान ये सदन आपका है पूर में भी जब कभी सदन में घटना है घटी है तो ये शेतिलिकार संसथ सचेवाले काता है मैंने पूर में भी कहा था अज्देश होने के नाते मेरी जिम्मेदारी है कि सदन में सभी माने सदस्टों की सुरक्षा बनी रहे और इसके लिए आप से बेट करीए समिख्षा करेंगे जो सुरक्षा के व्यापजिंतियाम है और व्यापजिंतियाम करेंगे जहां सरकार का सयोग लेना वा सरकार का संसच सचवाले किये आपके हर चिंता का समाधान अब निकालेंगे माने सदर्शे प्रीज आसन पे विराजे हैं मैं आपकी चिंताओं को समझता हूँ लेकि चिंता सब की है माने सदर्शेकन मुझे समा को सुपित करना है कि राजस्तान के नागोर संसदी निर्वाचेट से निर्वाचेट सी हनुमान बेनिवाल ने लोगसभा के अपनी सदर्शे त्याकपत दे दिया है मैंने 15 दिसंबर 2023 से उनके त्याकपत को सिकार कर लिया है आप बोलना चाते हैं जोशी जी सर मैं इतना ही बोलना चाता हूं सर तो जो बीएसी में निर्ने हुआता सर्वसम्मति से स्विक्रति हुआता कि सदर में हम फ्लेकार्ड नहीं लाएंगे इसमें तो आपने जब निवेजन किया कोई भी इसका विरोध ने किया सब में सर्वसम्मति से सभी पाल्टिया स्विक्रति दिया था कि हम तट्टिया प्लेकार्ड अंदर नहीं लाएंगे इसलिए मैं निवेजन करता हूं इसलिए चर्चा करना चाहिए बहुत महत्तपूर्ण बिल भी है वो भी कुछ विशे उठाते तो हम सब के चर्चा के लिए तयार है सर्थ तो इस तरीके से खंगामा खड़ा करना जब आप इतनी बार-बार निवेजन कर रहे हैं आपने सब एमपीज को लेटर लिखा है जो कुछ भी प्रिशिडेंट आप उल्लेक करते हुए लेटर लिखा है इसलिए मैं हाथ चोड़के प्रार्टना करता हूं यह जो प्लेकार लाए है इसको व रहना चाहता हूं प्राक्टिकली दिसीती लाट सेशन तो इसलिए मैं निवैदन करता हूं हाथ जोड़के विनंति करता हूं यह जो निल्ना हुआ था आपके समझ तो हम तट्टिया नहीं लाएंगे उसको स्विकर्ती दिया है इसको पालन करते हुए सदन चलाने के राट चुछा नाट अमर सिंग जी माने मंत्री जी माने मार सिंग जी क्यूशे नबर 202 स्री एस मुनश्यामी माने मंत्री जी माने सदेशे क्यूशे नम्बर 203